अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम Chapter 1 का लेक्चर नंबर 2 स्टार्ट करेंगे और हमारा आज का टॉपिक है प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट। कल के लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि आपने क्लास टेंथ में सी लैंग्वेज जो है उसके बारे में पढ़ना है। तो सी लैंग्वेज जो है उसको डेनिस रिची ने 1969 से 1973 के दरमियान इसको बेल लैब्स जो कि यूएसए में है इसको डेवलप किया था। और ये एक जनरल पर्पस लैंग्वेज है जो कि ज़्यादातर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और सिस्टम सॉफ्टवेयर स्पेशली डेवलप करने के लिए यूज़ होती है। अब सी लैंग्वेज में प्रोग्राम लिखने से पहले हमें कुछ चीज़ों को देखना होगा कि ताकि सही तौर पर प्रोग्राम जो है वो लिखा जा सके, तो उसके लिए हमें क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं। तो सबसे पहले जो चीज़ है दैट इज़ प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट, यानी जब भी आपने कोई प्रोग्राम लिखना हो या कोई भी आपने काम करना हो तो आपको उसके प्रॉपर टूल्स जो हैं वो चाहिए होते हैं। जैसे कि बच्चों आप स्कूल जाते हैं तो स्कूल आपको एक कंप्लीट इन्वायरमेंट जो है वो प्रोवाइड करता है, जिसमें आपके क्लासरूम्स होते हैं, क्लासरूम्स में तमाम एसेसरीज़ जो हैं वो मौजूद होती हैं, लैब्स हैं आपकी, प्लेग्राउंड्स हैं, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट टीचर्स हैं। तो ये तमाम टूल्स जब कंप्लीट होते हैं तो आपको एक कंप्लीट इन्वायरमेंट मिलता है स्टडी करने के लिए। इसी तरीके से आपकी बुक में ये एग्ज़ाम्पल है गार्डनिंग की कि गार्डनिंग करने के लिए भी जो है वो टूल्स रिक्वायर्ड होते हैं। इसी तरीके से पेंटिंग करने के लिए भी जो है वो टूल्स जो हैं वो रिक्वायर्ड होते हैं, जैसे कि पेंट्स हैं, ब्रशेज़ हैं और कैनवस हैं। जब तक ये टूल्स नहीं होंगे सही तौर पर आप ना पेंटिंग कर सकते हैं और ना गार्डनिंग कर सकते हैं। जबकि इसके अलावा कोई भी काम हो उसकी जब तक प्रॉपर टूल्स आपके पास नहीं होंगे आप वो काम प्रॉपरली नहीं कर सकते। तो इसी तरीके से प्रोग्राम लिखने के लिए और उसको एग्जीक्यूट करने के लिए भी हमें एक जो है कुछ टूल्स चाहिए होते हैं और जब तक वो टूल्स नहीं होंगे प्रोग्राम जो है वो सही तौर पर लिखा नहीं जा सकता। So a collection of all the necessary tools for programming makes up a programming environment. यानी ऐसा जो तमाम टूल्स की जब कलेक्शन हो जाती है वो एक जगह मौजूद होते हैं तो उसको हम कहते हैं प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट। इस प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट की मदद से हम जो हैं वो, अ, प्रोग्राम जो है वो लिख भी सकते हैं, ठीक है। It help us to write and execute software जो कि प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट जो है वो प्रोवाइड करता है ताकि प्रोग्रामर जो है वो आसानी से प्रोग्राम को राइट और एग्जीक्यूट कर सके। तो ऐसे प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट को कहा जाता है integrated development environment IDE। An IDE has a graphical user interface GUI। Graphical user interface का मतलब ये है कि जो आईडीई है वो डिफरेंट विंडोज़ और बटन्स को यूज़ करके इनपुट भी प्रोवाइड कर सक करता है और आउटपुट भी उससे हासिल की जा सकती है।
अब जो आईडीई है उसमें तमाम जो टूल्स हैं वो मौजूद हैं ताकि प्रोग्रामर जो है वो आसानी से प्रोग्राम को राइट कर सके, एग्जीक्यूट कर सके और उसको टेस्ट कर सके। और ये तमाम काम जो हैं वो तीन चीज़ों की मदद से जो कि एक ही आईडीई में कंबाइन होती हैं प्रोग्रामर जो है वो आसानी से कर सकता है, जिसमें पहली है जी text editor, second one is compiler and the third one is debuggers. Text editor, compilers और डीबगर्स एक ही आईडीई में जब मौजूद हों तो प्रोग्रामर के लिए आसानी हो जाती है ताकि वो प्रोग्राम को राइट कर सके, एग्जीक्यूट कर सके और टेस्टिंग करके उसमें जो एरर्स हैं उनको रिमूव कर सके। अब जो सी प्रोग्रामिंग के लिए आईडीईज अवेलेबल हैं उनमें से कुछ के नाम जो हैं ये आपकी बुक में मेंशन हैं, जिसमें first one is Visual Studio, Xcode, Code Blocks, Dev C plus plus. अब ये जो आपकी बुक में है ये सामने कोड ब्लॉक्स की जो है एक आईडी का जो इंटरफेस है ये आपके सामने जो है वो मौजूद है।